और चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं दिल्ली से बड़ी खबर के साथ। बीजेपी ने पहली सूची जारी कर दी 195 पूरे देश भर से और छत्तीसगढ़ से सभी 11 Lok Sabha सीटों पर ऐलान कर दिया। भारतीय जनता पार्टी की पहली सूची में छत्तीसगढ़ से 11 की 11 Lok Sabha सीटों से उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। 7 सांसदों के टिकट बीजेपी ने काट दिए हैं। तो देखिए 7 सांसदों को बाहर का रास्ता दिखाया लेकिन उनको टिकट नहीं दिए गए। तो 3 महिलाओं को टिकट मिला है 11 में से। तो 7 नए लोग हैं, नए उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है, न्यू कैंडिडेट, और 11 में से 3 महिलाओं को टिकट दिया गया है। तो बीजेपी ने जो पहली सूची जारी की है, खास बात यह कि छत्तीसगढ़ की 11 में से 11 सीटें घोषित कर दी, उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जिनमें 3 महिलाएं हैं और 7 मौजूदा सांसदों के टिकट काट दिए हैं। और चलिए अब आपको ये बताते हैं कहां कहां से कौन उम्मीदवार बनाए गए हैं। तो देखिए एक एक करके नाम बताते हैं। सरगुजा से चिंतामणि महाराज को टिकट दिया गया है। सरगुजा से चिंतामणि महाराज को टिकट दिया गया है। रायगढ़ से राधेश्याम राठिया को टिकट दिया गया है। तो जांजगीर से बात करें कमलेश जांगड़े को उम्मीदवार बनाया गया है। कोरबा से सरोज पांडे को उम्मीदवार बनाया गया है। इसके अलावा अगर बात करें बिलासपुर की, तो बिलासपुर से तोखन साहू को टिकट दिया गया है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया। राजनांदगांव से संतोष पांडे को और दुर्ग से विजय बघेल पर एक बार फिर भरोसा किया गया है। विजय बघेल को एक बार फिर मौका दिया गया है। और रायपुर से ब्रजमोहन अग्रवाल, ये चौंकाने वाला नाम है, ब्रजमोहन अग्रवाल को टिकट दिया गया है। और कांकेर से भोजराज नाग को उम्मीदवार बनाया गया है। तो बस्तर से महेश कश्यप को उम्मीदवार बनाया गया है। और 3 महिलाएं कौन कौन सी है महासमुंद से देखिए रूप कुमार चौधरी को टिकट दिया गया है। तो सरोज पांडे को कोरबा से उम्मीदवार बनाया गया है और कमलेश जांगड़े जांजगीर से उम्मीदवार बनाई गई हैं। तो 3 महिलाओं को टिकट दिया गया है। तो छत्तीसगढ़ से 3 महिलाओं को टिकट दिया गया है। 3 महिलाओं पर भरोसा जताया गया। रूप कुमारी चौधरी जिनको उम्मीदवार बनाया गया। देखिए 7 सांसदों के जो टिकट कटे वो बता रहे, रेणुका सिंह सरगुजा से, मोहनलाल मंडावी कांकेर से और सुनील सोनी रायपुर से जिनका टिकट काटा गया है। वहीं डिप्टी सीएम बनाए गए अरुण साव, उनका बिलासपुर से टिकट काट दिया गया क्योंकि वो अब डिप्टी सीएम है। चुन्नीलाल साहू का भी टिकट काटा गया है। गुहाराम अजगले जांजगीर चांपा से उनका टिकट काटा गया है। तो मोहनलाल मंडावी कांकेर से टिकट काटा गया है।
और सुनील सोनी रायपुर से उनका टिकट काटा गया है। तो आपको लगातार जो है 7 बता रहे 7 सांसदों के टिकट काटे गए हैं। और महासमुंद से जो महिला प्रत्याशी बनाई गई हैं रूप कुमारी चौधरी, उनसे बात की हमारे सहयोगी ने, आइए सुनते हैं।
लोकसभा की सूची, प्रथम सूची जारी हो चुकी है और महासमुंद लोकसभा में रूप कुमारी चौधरी जी को जो है प्रत्याशी बनाया गया है। रूप कुमारी चौधरी जी जो है पूर्व में वर्तमान में जो है भाजपा की जिला अध्यक्ष रही हैं। लगातार विपक्ष में एक अच्छी भूमिका उन्होंने निभाई है। आज उन्हें जो है लोकसभा की टिकट दी गई है। आइए हम बात करते हैं रूप कुमारी चौधरी जी से। मैडम, किस तरह की क्या आप लोगों की तैयारी है और आपको टिकट मिल चुकी है, किनको धन्यवाद देना चाहेंगे? क्या
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने जो मेरे ऊपर विश्वास जताया है, इसके लिए जितने भी हमारे वरिष्ठ नेता हैं, शीर्ष नेतृत्व हैं, उन सभी का मैं बहुत बहुत दिल से हार्दिक आभार व्यक्त करती हूं, जिन्होंने एक भारतीय जनता पार्टी के छोटे से कार्यकर्ता के ऊपर इतनी बड़ी विश्वास जताई है।
मैं ये पूछना चाहूँगा कि मोदी जी के नाम का कितना जो है इफेक्ट जो है इस लोकसभा चुनाव में पड़ेगा, उसको बताएंगे आप।
निश्चित रूप से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर पूरे देश की सभी जनताओं का विश्वास है और इसको आपने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव में किस तरह से बहुत अधिक बहुमत से छत्तीसगढ़ में सरकार बनाई है। तो मोदी की गारंटी के ऊपर पूरी जनता को भरोसा है। मोदी की गारंटी मतलब पक्की गारंटी।
यह देखा गया कि आप एक महिला हैं और लगातार जो है जिला अध्यक्ष होने के नाते भाजपा में सक्रिय रही हैं। किस तरह का आपको जो है सहयोग महिलाओं का मिलेगा, उस तरह को बताएंगे।
महिलाओं का सहयोग तो निश्चित रूप से बहुत अच्छी संख्या में मिलेगी, उनका भरोसा मोदी जी के ऊपर है। आज तक जितने भी प्रधानमंत्री हुए, शायद उन सब में सबसे अधिक अगर चिंता करने वाले कोई प्रधानमंत्री हुए तो देश के प्रधानमंत्री मोदी जी हैं।